आप भी अपने अमरूद के प्लांट से गमले के अंदर ग्रो करने के बाद इस प्रकार से काफ़ी अच्छी संख्या के अंदर फ्रूटिंग ले सकते हैं। ये देखिए किस तरह हमारे जो अमरूद के प्लांट के ऊपर काफ़ी संख्या के अंदर अमरूद बने हुए हैं और ये बहुत ही जल्दी कन्वर्ट होने वाले हैं अमरूद के अंदर।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आप सबका स्वागत है हमारी नई वीडियो के अंदर। आज हम बात करेंगे अमरूद के प्लांट के बारे में और इस प्लांट की किस तरह से आपने केयर करनी है। देखिए किस प्रकार से इसके अंदर हमारे अमरूद के प्लांट के अंदर काफ़ी अच्छी संख्या के अंदर फ्लावरिंग और फ्रूटिंग होनी स्टार्ट हो चुकी है।
फ्रेंड्स, वीडियो में आगे चलने से पहले आप हमारे वीडियो पर नए हैं और हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हमारी वीडियो को साथ के साथ लाइक और शेयर करते रहिएगा ताकि ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन और लोगों तक पहुँच सके।
प्लांट को आप ज़मीन में भी ग्रो कर सकते हैं और इसको इस प्रकार से, इस तरह से गमले के अंदर भी ग्रो कर सकते हैं। ये हमने जो अमरूद का अपना प्लांट है, ये हमने 18 इंच के गमले के अंदर ग्रो करा हुआ है। और अगर आपके पास ज़मीन है तो आप इसको ज़मीन के अंदर भी ग्रो कर सकते हैं। आजकल जैसे terrace के ऊपर gardening करने का काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड चल चुका है तो मैक्सिमम लोग हैं जो गमलों के अंदर फ्रूटिंग के plants और वेजिटेबल के plants को उगाते रहते हैं और रिजल्ट भी काफ़ी अच्छे मिलते हैं। तो आज हम अपनी इस वीडियो के अंदर आपको यही बताएँगे कि आप अमरूद के प्लांट से मैक्सिमम टू मैक्सिमम फ्रूटिंग कैसे ले सकें। जैसे कि अभी अप्रैल का समय चल रहा है तो अभी गर्मियाँ स्टार्ट हो चुकी हैं, टेम्परेचर 40 डिग्री के अप्रॉक्स है। हम नॉर्थ इंडिया के अंदर रहते हैं तो यहाँ पर टेम्परेचर जो है उत्तर भारत के अंदर 40 डिग्री के आसपास है। ये समय अमरूद के प्लांट के लिए बहुत ही ज़्यादा अनुकूल है फ्रूटिंग के लिए। तो आपने मार्केट से अच्छे से अमरूद के प्लांट को लेकर आना है। अमरूद का प्लांट अगर आपने गमले में लगाना है या बहुत ही जल्दी फ्रूटिंग लेना चाहते हैं तो आप ग्राफ्टेड वैरायटी का या एयर लेयरिंग से रेडी किया हुआ अमरूद का प्लांट ही लीजिए। ये जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये हमारा अमरूद का जो ताइवान गुआवा का प्लांट है। इसके ऊपर अप्रोक्स जो फ्रूटिंग रहेगी हाफ के जी से अबव ही रहेगी। इसके ऊपर जो फ्रूट कन्वर्ट होगा, ये जो सारे के सारे बर्ड्स देख रहे हैं, ये बहुत ही जल्दी फ्रूट के अंदर कन्वर्ट होने वाले हैं। फ्रूट में कन्वर्ट होने के बाद ये थोड़ा सा समय लेंगे, अप्रोक्स 20 से 25 दिन लेंगे, जिसके बाद ये फुल फ्लैट जो है फ्रूट के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। तो आपने नर्सरी से अमरूद का प्लांट ग्राफ्टेड या एयर लेयरिंग से रेडी करा हुआ ही फ्रूट का प्लांट लेना है। तो इसको लगाने के लिए आपने मिनिमम 18 इंच के गमले का चयन करना है या उसके अलावा आप इस प्रकार से एक ड्रम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि ये फ्रूटिंग का प्लांट है तो फ्रूटिंग के प्लांट के लिए आपको बड़े साइज़ का ही pot लेना होगा, क्योंकि अगर आप छोटे साइज़ का इस प्रकार से 12 इंच का pot लेंगे तो इसके अंदर फ्रूटिंग होने के चांसेस कम रहेंगे और फ्रूट भी छोटे साइज़ के अंदर ही आएगा। और जो ये वैरायटी मैं आपको बता रहा हूँ, ये तीन टाइम के अंदर फ्रूटिंग करती है। जैसे कि अभी अप्रैल का महीना चल रहा है, गर्मियों की शुरुआत है, देखिए इस प्रकार से बंचेस के अंदर हमारे जो अमरूद के प्लांट के अंदर अमरूद आ रहे हैं और ये अप्रोक्स सारी टहनी के ऊपर ही फ्रूटिंग कर रहे हैं। तो इसके अंदर जो फ्रूटिंग का समय रहता है, अप्रैल रहता है। अप्रैल के अंदर इसके अंदर जो फ्लावरिंग के बर्ड्स और फ्रूट्स बनने शुरू हो जाते हैं। और उसके अलावा जब बरसातों का सीज़न आता है तो उसके अंदर भी ये फ्रूटिंग काफ़ी अच्छी तादाद के अंदर करने शुरू कर देते हैं। देखिए किस प्रकार से इसके अंदर फ्रूटिंग हो रही है। और इसके अलावा जैसे ही सर्दियाँ जब आने वाली होती है तो उस समय भी इसके अंदर फ्रूटिंग होती है। तो तीन टाइम के अंदर ये जो हमारा अमरूद का प्लांट है, फ्रूटिंग करता है। तो इसको लगाने के लिए आपने जो मिट्टी का इस्तेमाल करना है, मिट्टी इसके अंदर आपने 50 परसेंट है जो गार्डन सॉइल लेनी है और 30 परसेंट इसके अंदर आपने जो है वर्मी कंपोस्ट या गोबर की सड़ी हुई खाद को एड ऑन करना है और थोड़ी मात्रा के अंदर इसके अंदर आप सरसों की खली को एड ऑन कर सकते हैं पीस कर, नहीं तो आप उसके अलावा दो चार दाने डीएपी के डाल सकते हैं। और उसके बाद इसके अंदर थोड़ी सी मात्रा के अंदर जो है आपने नीम खली को ऐड ऑन कर देना है। नीम खली इसलिए ऐड ऑन करनी है कि आपका जो अमरूद का प्लांट है, इसके अंदर कभी कोई फंगस या कीड़े वगैरह की प्रॉब्लम आएगी तो वो नीम खली इसको रिमूव कर देगी। तो इन सारी चीज़ों को मिक्स करके आपने अपने इस प्लांट को लगा देना है। अगर आप नर्सरी से प्लांट लेकर आए हैं और आपने किस प्रकार से लगाना है, मैंने आपको अभी तो वर्बली बताया है। अगर आप इसको प्रोसेस देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल पर आके विजिट कीजिए। हमने वीडियो बना रखा है इसके ऊपर लास्ट ईयर। हमारा प्लांट है जो एक साल पुराना प्लांट है, हमने लास्ट ईयर इसके ऊपर वीडियो बनाया था, तो आप हमारे चैनल के ऊपर आकर इसको देख सकते हैं कि कौन-कौन सी चीज़ों को आपने मिक्स करना है, जो हमने जिस प्रकार से बताई है और किस प्रकार से इस प्लांट को ग्रो करना है। तो ग्रो करने के बाद गमले के अंदर फ्रूटिंग का प्लांट लगा हुआ है हमारा ये, तो इसको फर्टिलाइजर्स की रिक्वायरमेंट रहेगी। तो अभी जिस तरह गर्मी का समय चल रहा है तो आपने इसके अंदर जो है ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र को ही ऐड ऑन करना है। ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र के अंदर आप गोबर की सड़ी हुई खाद को ऐड ऑन कर सकते हैं। इसकी मिट्टी की एक से डेढ़ इंच के अप्रोक्स गुडाई करने के बाद आप इसके अंदर एक दिन के लिए इसकी रूट्स को हवा लगने के लिए छोड़ देना है और इसके अंदर वर्मी कंपोस्ट को ऐड ऑन कर देना है। उसके अलावा अगर आपके अमरूद के प्लांट के अंदर फ्रूटिंग और फ्लावरिंग नहीं हो रही है तो आपने इसके अंदर जो है एक चम्मच बोन मिल आपको इजली नर्सरी से, अगर आपके सराउंडिंग आसपास नर्सरी है तो वहाँ से आपको इजली मिल जाएगी। आप बोन मिल को एक चम्मच इसके अंदर ऐड ऑन कीजिए और आपको चार से पाँच दिन के अंदर आपके अमरूद के प्लांट के अंदर रिज़ल्ट दिखना शुरू हो जाएगा। और इसके अलावा आपने एक चीज़ का और ध्यान रखना है, गर्मियों के मौसम के अंदर आपने इसके अंदर दो टाइम वाटरिंग करनी है, क्योंकि जो ये जो अमरूद का प्लांट है, अमरूद के प्लांट को आपने ओपन धूप के अंदर रखना है, क्योंकि सन लविंग प्लांट रहता है ये। फ्रूटिंग का प्लांट है, अगर इसको धूप अच्छी मिलती रहेगी तो बहुत ही जल्दी फ्रूटिंग और फ्लावरिंग और फ्रूटिंग के अंदर बहुत ही जल्दी आपको रिज़ल्ट देना शुरू कर देगा। और आपने इसके अंदर वाटरिंग एक्सेस भी नहीं करनी, क्योंकि एक्सेस वाटरिंग करने से आपके जो अमरूद के प्लांट की जो जड़ें हैं, रूट्स हैं, वो सड़ भी सकती हैं। तो आपने इसके अंदर वाटरिंग ना तो ज़्यादा करनी है, ना ही कम करनी है। आपने वाटरिंग तभी करनी है जब आपके जो अमरूद के प्लांट के अंदर नमी जो है ख़त्म होने लगे। आपने अपने अमरूद के प्लांट के अंदर नमी को बरकरार रखना है। नमी को बरकरार रखने के लिए आप लीफ फर्टिलाइज़र का, पत्तों की खाद का इस्तेमाल कर सकते हैं। पत्तों की खाद आपको मार्केट से ही मिल जाएगी, नहीं तो आपके terrace के ऊपर और plants लग रहे हैं तो आप उन plants के पत्तों को जिस तरह आप प्रूनिंग करते हैं तो प्रूनिंग करने के बाद उसके पत्तों को आप किसी चीज़ के अंदर रख सकते हैं जो कि आने वाले समय के अंदर सूख जाएँगे। तो इसकी सॉइल के अंदर आप इसको मिक्स कर दीजिएगा। और इसके अंदर जब अमरूद के फ्लावर के अंदर जब बर्ड के अंदर फ्लावरिंग होनी शुरू हो जाए तो आपने पॉलिनेशन के लिए इसके आसपास अगर आपके terrace के ऊपर फ्लावरिंग के plants हैं तो पॉलिनेशन के लिए अगर आपके इस प्रकार से फ्लावरिंग के plants हैं तो आप इसके अंदर इनके ऊपर तितलियाँ, मधुमक्खियाँ, हनी बीज, ये सब सारी चीज़ें अट्रैक्ट होती हैं और ये इसको पॉलिनेट करती हैं इसके फ्लावर को और नेचुरल तरीके से पॉलिनेट करती हैं, जिससे कि इसके अंदर परागकण होता है। नेचुरल तरीके से पॉलिनेट होगा तो आपका अमरूद का फ्लावर है वो फ्रूट के अंदर बहुत ही जल्दी कन्वर्ट हो जाएगा। और रही बात अगर इसके ऊपर किसी कीट वगैरह का अटैक होता है तो उसके लिए आपने इसके अंदर जो है नीम के पत्तों की पानी का स्प्रे करना है उबाल कर, नहीं तो आप इसके अंदर हल्दी के पानी का भी स्प्रे कर सकते हैं। ये आपने काम जो है तीन से चार बारी करना है रेगुलर तीन से चार दिन तक। तो आपके जो अगर प्लांट के ऊपर किसी प्रकार के कीड़े की समस्या आ रही है तो ये सब दूर हो जाएगी।
तो अगर आपको कुछ और भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप हमें कमेंट कमेंट बॉक्स के अंदर आकर पूछ सकते हैं। अगर आपको किसी भी तरह की समस्या का अपने अमरूद के प्लांट से सामना करना पड़ रहा है। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं और वीडियो के अंदर और अच्छी सी जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।